जाने माने आपको मालूल सभी जाख आठिकल के द्वारा आपको हर मत्य पर जागों करते रहते हैं शरी फेबर बता जी दिए जागों जाए जागों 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 मेरी सारे के प्राता है कि जिए जर्फिट करना है कि जिए ज़ी करते आउंगे लाइन जाड़ी है जो ज़िए खट्रियां वारे के माना जिए जबने करते करों तो यह आज का सुभी दह जो यह होसे है इस पे इस आज में अपनी करद़ बजनी थी और महराजा हरी सिंग जी ने सुच वेटार की बाद अपनी सुच खूच के साथ भारत के साथ लिले किया था जमो कश्मीर की या नावाजी दुकर परदेश को इसना फर्क नहीं पड़ता उस बात को सफ़्य ने समझे है कि महराज ने जो विले किया और हम्लोगों की हिंप मे किया हम उसके दो इतल के खर आभारी रहेंगे और आने वchnitt प्डिया में उसके आभारी रहेंगी 27 आपपर को हम विले दिए बैस मना रहे हैं जिस alltid महारा haya रिशिंगा दी7 को इस्टुमेंट आफ एक्सेशन साइन किया था और 27 को उसको अप्रूबर मिला था मैं समयता हूँ कि आज का दिन एक आम दिन नहीं बल्कि एक रियासेट जम्मु किश्मीर के लोगों के लिए उत्मदा पिहार के लूप में है और आज के दिन अगर महराजा साब इस्टुमेंट आफ एक्सेशन पे अगर वो अपनी मोहर वो अपनी जो दूर दर्सिता की सोच पे जो उन्होंने साइन किया और नहीं लगाते तो हम जो अपने आपको भारत वासी कहते हैं प्राउट इंडिन कहते हैं शायद नहीं हो पाले अगर रियासेट जम्मु किश्मीर इंदोस्तान का ताज बना है वो महराजा हरी सिंग जी की बदोलत है आज के दिन उनके चर्णों में शरदांजली देते हुए पूरे जम्मु वासियों की ये भी डिमांड है कि 23 सक्टमबर जो कि उनका मारा जारिसिंग की जनम दिवस होता है उस दिन स्टेट ओलिडे जो है वो घोशित होना चाहिए और जब तक सरकार 23 सक्टमबर को स्टेट ओलिडे जोशित नहीं करती है हमारी जो लिडाई है हमारी जो जंग है वो रियासे जम्मु कि स्टमी में इसी तरह से कॉंटिनू रहेगी और घर से एक-एक नोजवान जो है इसके लिए प्रेरित किया जा रहा है थाकि आने वाले दिरों में जरकार जल्ब से जल्ब से एक नोजवान जोशित नहीं करते है जोशित नहीं करते है